अमेरिकी हवाई हमले में इरानी कमांडर कासन सुलेमानी की मौत के बाद अब इरान ने अगोशित रूप से अमेरिका के खिलाफ युद्ध का एलान कर दिया है शनिवार सुभा इरान ने जाम करन मज़िद के उपर लाल जंडा फेरा कर युद्ध के लिए चेतावनी दी सूत्रों के मुताबिक ऐसा पहली बार नहीं है जब इरान ने इस तरह से मज़िद के उपर लाल जंडा फेराया है वहीं दूसरी ओर खाडी में तनाव बढ़ता दिखाई दिया शनिवार रात इराक की राजधानी बगदाद के बेहद सुरक्षित इलाके ग्रीन जोन और अमेरिकी एर बेस पर रॉकेट हमले हुए अभी ये सपश्ट नहीं है की हमला किस ने किया हाला की माना जा रहा है कि शुक्रवार को बगदाद में अपने टॉप कमांडर कासिम सुलेमानी की अमेरिकी ड्रॉन हमले में मौद के बाद इरान ने पलट वार करते हुए इन हमलों को अन्जाम दिया है